NAS 2021 में क्लास टेंथ के लिए इंग्लिश का जो प्रैक्टिस पेपर थर्ड है उसको हम सॉल्व करेंगे। इसमें सेवेंटी क्वेश्चन हैं और ऑप्शन दे रखे हैं, ये एमसीक्यूज़ में हैं। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम passage. Once there lived a potter in a village. एक गाँव में एक कुम्हार रहता था। His mother, wife and his only son were also living with him in a small hut. अब उस कुम्हार के साथ उसकी मम्मी, उसकी पत्नी और उसका एकमात्र बेटा, वो सब साथ में उस छोटी सी झोपड़ी में रहते थे। The wife of the potter used to quarrel with her mother in law. लेकिन जो कुम्हार की पत्नी थी वो अपनी सास के साथ में लड़ाई करती थी। The potter was unhappy but helpless about his wife's attitude. तो वो जो कुम्हार था बेचारा, वो बहुत दुखी होता था इस बात से, लेकिन वो कुछ भी नहीं कर सकता था उसकी जो पत्नी जिस तरह से अपनी सास के साथ व्यवहार करती थी। The quarrels were getting more and more frequent day by day. तो उनकी लड़ाइयाँ दिन प्रतिदिन और बढ़ती ही जा रही थीं। One day the potter built a small one room but near his home and shifted his mother to his hut. पहले तो ये लोग एक ही झोपड़ी में रहते थे, लेकिन जब झगड़ा बढ़ा तो उस कुम्हार ने क्या किया, एक छोटा सा एक कमरा जो है अपने घर के पास में बना दिया और अपनी माँ को वहाँ रख दिया। His wife made a small earthen pot to supply food for the old lady. उसकी पत्नी ने एक छोटा सा जो है, चूँकि ये कुम्हार तो थे ही, तो उसने छोटा सा जो है एक मिट्टी का बर्तन बनाया ताकि उसमें वो उस अपनी सास को या ओल्ड लेडी को खाना दे सके। Every day the old lady had to wait at the door for the kitchen for food. अब जो बेचारी बुज़ुर्ग थी उनकी सास, वो रोज़ इंतज़ार करती थी किचन के बाहर खड़े होके अपने लिए खाने का। Her daughter in law used to drop the left over food into the pot. लेकिन वो बहू क्या करती थी, वो जो बचा हुआ खाना है वो उनके बर्तन में डाल दिया करती थी। The potter son watched these activities of his mother. He liked his grandma very much. अब जो कुम्हार का बेटा था वो अपनी माँ की ये एक्टिविटी रोज़ देखा करता था। वो अपनी दादी को बड़ा प्यार करता था। One day he began to make a pot. His mother asked him, why are you making this pot? एक दिन उस बच्चे ने क्या किया कि वो खुद भी जो है बर्तन बनाने लगा मिट्टी का। तो उसकी माँ ने पूछा, तुम ये क्या कर रहे हो, ये क्यों बना रहे हो? Only for you mother, that small boy answered innocently. बहुत ही मासूमियत से बच्चे ने जवाब दिया कि ये मैं आपके लिए बना रहा हूँ माँ। When you grow old like my grandma, this pot will be useful for you.
क्योंकि आप जब बूढ़ी हो जाएँगी मेरी दादी की तरह तो ये आपके काम में आएगा। I would keep it safely for that day तो मैं अभी से बना के उन दिनों के लिए इसको सुरक्षित रख लूँगा। The word only for you mother और ये जो उसने शब्द कहा कि आपके लिए माँ only for you kept ringing in the ears of the daughter in law अब ये जो शब्द था, ये उस बहू के कानों में गूंजता रहा। This made her think about her behaviour toward her mother in law इससे जो है, उसे अपने, जो अपनी सास के प्रति बिहेवियर था उसका, उसके बारे में वो सोचने लगी। She realize her ill treatment and apologized to the old lady इसके बाद क्या हुआ कि उसे अपने अप, जो खुद अपना बुरा व्यवहार कर रही थी अपनी सास के साथ उसका एहसास हुआ उसे और उसने अपनी सास से माफ़ी मांगी। She took the old lady back to home and treated her with love thereafter इसके बाद में वो अपनी सास को जो है वापस घर ले गई और उनके साथ में प्यार से व्यवहार करने लग गई। अब देखते हैं इसके क्वेश्चंस। फ़र्स्ट क्वेश्चन है potter's mother wife and his only son were also living with him in a तो पहले कहाँ रहते थे? वो जो कुम्हार की माँ है, पत्नी है और जो सन है, वो कहाँ रहते थे? तो देखिए, ये हम पहले देखते हैं ये आएगा स्मॉल हट, ठीक है। The wife of the potter used to quarrel with her. अब जो क्वारल उसकी वाइफ थी, वो किसके साथ में <clears throat> लड़ाई करती थी? तो जो पोटर की वाइफ थी वो किसके साथ लड़ाई करती थी? वो अपनी मदर इन लॉ के साथ लड़ाई करती थी। The potter's wife made a small, क्या बनाया छोटा सा? जो पॉट बनाया वो किसका बना हुआ था? तो वो किसका बना हुआ था? मिट्टी का, जिसे हम कहते हैं earthen. The story teaches us to, ये कहानी हमको क्या बताती है? कि हमें अपने एल्डर्स के साथ लव और रिस्पेक्ट से पेश आना चाहिए। The boy was making the pot for, बच्चा किसके लिए पॉट बना रहा था? बच्चा अपनी दादी के लिए, दादी के लिए नहीं बना रहा था, बच्चा अपनी मदर के लिए बना रहा था pot. The place to cook food is, जहाँ पर खाना बनाया जाता है उस प्लेस को क्या कहते हैं? उस प्लेस को कहते हैं किचन। ठीक है, तो ये जो छः क्वेश्चन थे ये हमारे फर्स्ट पैसेज पर आधारित थे। चलिए अब हम सेकंड पैसेज देखते हैं। सेकंड पैसेज है modern etiquette is an art, जो आधुनिक शिष्टाचार है वो एक कला है और it has to be cultivated by persistent practice, और इसे सतत अभ्यास के द्वारा जो है बढ़ाया जा सकता है। The first requirement of good etiquette is a pleasing personality which includes a good dress in tune with times. तो सबसे पहली जो विशेषता है आधुनिक शिष्टाचार की वो है कि आपका जो है प्लीजिंग पर्सनालिटी होनी चाहिए और उसके साथ में आपको समय के साथ अच्छे कपड़े भी पहनना है। तो मुस्कुराता हुआ व्यक्तित्व पहली विशेषता है। After these basic requirements are in place, the person desiring to learn the art of etiquette must develop the power of speech to be a good communicator. और अगर आप अच्छे शिष्टाचार सीखना चाहते हैं तो दूसरी चीज़ ये है कि आपको जो गुड कम्युनिकेटर होने के लिए आपको बोलने की कला आनी चाहिए। He must have a smooth accent in the language in which he converses. तो वो जिस भी भाषा में बोले उस भाषा में उसका जो है <clears throat> मतलब वो अच्छे से बोल पाए, स्मूथ एसेंट हो, बिल्कुल धारा प्रवाह बोल सके। Modern etiquette includes having a clear idea of the day to day topics and happenings in the society और in the community in which one lives. ये तो हो गई दो विशेषताएं। पहली है मुस्कुराता हुआ व्यक्तित्व, दूसरा है आपको अच्छा बोलना आना चाहिए। लेकिन मॉडर्न एटिकेट क्या कहता है कि आपको रोज़मर्रा की घटनाओं की, जो आपकी सोसाइटी में हो रही है, जो आपके समाज में हो रही है या आपकी कम्युनिटी में हो रही है, उस जहाँ पर आप रहते हैं वहाँ जो कुछ भी घटित हो रहा है उसकी जानकारी होनी चाहिए। This ideas enable a person to be interesting and entertaining at various function, dinner and entertaining at evening parties और इन द क्लब. इससे क्या होगा कि आप जो भी फंक्शन होंगे, डिनर होंगी, पार्टीज़ होंगी, उनमें आप बड़े इंटरेस्टिंग और एंटरटेनिंग बन जाएंगे, क्योंकि लोग आपके, आपको सुनेंगे, आपको सारी जानकारियाँ होंगी, आप लोगों से उन घटनाओं के बारे में बात कर सकते हैं, इसलिए आप बड़े लोकप्रिय रहेंगे। To be sociable is a great asset in society. A sociable man being popular can crack good jokes when there is an occasion for them, can raise interesting issues for discussion and win friends and admirers. तो सामाजिक होना इस समाज में बहुत ज़रूरी है। एक जो सामाजिक व्यक्ति होता है वो अच्छे जोक्स भी कर सकता है और अच्छे अच्छे डिस्कशन के लिए टॉपिक्स भी बता सकता है, और ऐसे लोगों के बहुत सारे दोस्त होते हैं, प्रशंसक होते हैं। अब यहाँ पर पहला क्वेश्चन पूछा गया है, जो सातवां क्वेश्चन है कि मॉडर्न एटिकेट क्या है। तो मॉडर्न एटिकेट यहाँ क्या बताया गया है कि मॉडर्न एटिकेट क्या है, आर्ट है। Power of speech develops, power of speech से क्या डेवलप होता है, गुड कम्युनिकेशन। आप अगर अच्छा बोलना जानते हैं तो आप अच्छे से बात कर सकते हैं। इसके साथ ही है question number nine, modern etiquette includes having a clear idea of the, clear idea किसका होना चाहिए, डे टू डे टॉपिक्स का। बीइंग फेमस मीन्स, फेमस होने का मतलब क्या है कि आपको पॉपुलर होना है। सिनोनिम फॉर प्रोग्रेस, प्रोग्रेस तरक्की के लिए क्या ले सकते हैं हम वर्ड यहाँ पर, develop.
या विकास। To be sociable is a great asset. ठीक है, तो ये आपके क्वेश्चन हैं। और ये सेवन्थ में हमने लिया था modern etiquette is an art, power of speech develop good communication. तो ये क्वेश्चन हमारे सेकंड पैसेज के हो गए। ठीक है, अब हम देखते हैं अगला पैसेज। ये पैसेज नहीं देखे बल्कि ये पोस्टर दे रखा है। तो ये पोस्टर किसके बारे में दे रखा है, ये एडवर्टाइजमेंट किसके बारे में बता रहा है। इस एडवर्टाइज में बच्चों से कहा गया है कि वो जो ये फूड खाते हैं, जो फास्ट फूड वगैरह है, उनके लिए मनाही लिखी हुई है। तो advertisement is seeking the attention of किसके बारे में, ये यंग बॉय एंड गर्ल्स, उनको ये जागरूक कर रहा है। ये नो टू क्या कह रहा है, नो टू जंक फूड या fast food. Homemade food makes a double bonus. Homemade food से दो बोनस आते हैं, कौन सा, एक तो मम्मी का प्यार मिलता है और न्यूट्रिशन वैल्यू ज़्यादा होती है घर के बने खाने में। Junk food is fit for, junk food किसके लिए अच्छा रहता है, जंक यार्ड के लिए। Unwelcome guest standard form, unwelcome guest जैसे हम जंक फूड खाते हैं तो अनवेलकम गेस्ट को बुला लेते हैं, मतलब हम किसको बुला लेते हैं, अपने रिलेटिव उसको नहीं, डिसीज़ को, जो ये डिसीज़ होती हैं अनचाही, ये जो बीमारियां हमारे शरीर में आ जाती हैं। This advertisement is issues issued in public interest. ये इसके आंसर हैं। ठीक है, चलिए अब हम नेक्स्ट पैसेज देखते हैं। There are many kind of musical instruments. They are divided into three main classes according to the way they are played. For example, some instruments are played by blowing air into them. तो अलग-अलग प्रकार के म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं। तीन मुख्य रूप से क्लास होती हैं इनकी, जिस तरह से बजाया जाता है। जैसे फर्स्ट, सम एग्जांपल्स कैसे played by blowing air into them, उनके अंदर हवा भर के बजाया जाता है। ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स को क्या कहते हैं, जिनमें हवा भर के बनाया जाता है उनको कहते हैं विंड इंस्ट्रूमेंट। और कुछ in some of these the air is made to vibrate inside the wooden tube and these are said to be of woodland woodwind family. तो ये जिनके अंदर हवा भर के बजाया जाता है ट्यूब में, उसे कहते हैं वुडविंड फैमिली। और इसके एग्जाम्पल्स क्या हैं, फ्लूट, क्लैरिनेट, है ना, फ्लूट आप जानते हैं बांसुरी को कहते हैं। तो इनके अंदर ट्यूब के अंदर हवा भर के जो है बजाया जाता है। Other instrument are made of brass, the trumpet and the horn are example. और जो दूसरे इंस्ट्रूमेंट हैं वो कौन से हैं, वो किससे बने होते हैं, पीतल से बने होते हैं। जैसे ट्रम्पेट, हॉर्न, जिस तरह से आपने देखे होंगे ना शादी वगैरह में बड़ा सा भोंपू जैसा होता है जो, उसे कहते हैं। There are also various wind instrument such as the mouth organ and the bagpipes. और भी कुछ विंड इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिसमें हम हवा भर के बजाते हैं मुंह से, वो होते हैं बैक पाइप और mouth organ. Some instrument are played by banging और स्ट्राइकिंग देम। कुछ इंस्ट्रूमेंट कैसे होते हैं जिनको हम बजाते हैं, उनसे जो है आवाज़ निकलती है। One obvious example is the drum of which these are various kinds. तो इसका एक एग्जाम्पल है ड्रम, जिसको हम ठोक कर बजाते हैं। Instrument like this are called percussion instrument. ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स को परकशन बोलते हैं। The last big group of instruments are the one which have strings. तो ये तो हो गए, पहला तो हो गया भाई जिनके अंदर हवा भर के बजाई जाती है, दूसरा है जिनको ठोक कर बजाते हैं हम, और जो तीसरा प्रकार है वो होता है जिनके अंदर डोरी होती है, तार होते हैं। These are two main kinds of string instruments. तो ये तार वाले कौन से होते हैं? The those in which music is played by plucking the string and which the player draw a bow across the string. तो या तो ये है कि आप उंगली से ही जो है उसको स्ट्रिंग को पकड़ पकड़ के बजा दें, या फिर एक बो बनाते हुए जो है उन स्ट्रिंग पर एक बो बनाते हुए आवाज़ उसका म्यूज़िक निकालें। तो example of the former are the harp and the guitar. तो पहला वाला है जिसमें हम तार को पकड़ के बजाते हैं, वो होता है guitar. And the latter are the violin and the cello. और दूसरा है वायलिन जिसमें कि हम बो बनाते हैं। ठीक है, अब हम पे इसी पैसेज पर आधारित क्वेश्चंस पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट कितने प्रकार के होते हैं? तो ये तीन प्रकार के होते हैं। जो विंड इंस्ट्रूमेंट हैं उनको कैसे बजाया जाता है, उनमें क्या भरी जाती है? हवा भर के बजाया जाता है। Flute, clarinet and basin are the instrument. तो फ्लूट किस कैटेगरी का है? ये है वुडविंड फैमिली का। नेक्स्ट हम देखते हैं the trumpet and horn are the instrument. ये किसके बने हुए होते हैं? ये बने होते हैं पीतल से। और इंस्ट्रूमेंट जो बैंगिंग और स्ट्राइकिंग, तो उनको हम क्या कहते हैं? परकशन इंस्ट्रूमेंट। और हार्प, गिटार, वायलिन, सेलो, ये कौन से वाले हैं? जिनके अंदर क्या होती हैं? स्ट्रिंग्स होती हैं। ठीक है, आगे के जो क्वेश्चंस हैं वो हम आ, उनको भी देख लेते हैं, फिर उसके बाद में सिर्फ ऑब्जेक्टिव रह जाएँगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव से है कि students who are very fond of reading books are often labelled by their companions as bookworms. जो बच्चे पढ़ने के बहुत शौकीन होते हैं उन्हें उनके दोस्त क्या बोलते हैं? किताबी कीड़ा। This criticism generally comes from student who consider themselves better in sports. तो ये आलोचना कौन करते हैं? जो बच्चे खेला खेलने में अच्छे होते हैं। Students who shine in athletics or in game consider that it is better to spend time and energy in a sports arena than in a classroom or at a reading desk. तो जो बच्चे एथलेटिक्स में अच्छे होते हैं, गेम्स में अच्छे होते हैं, तो उनको क्या लगता है कि अपना जो समय है या अपनी ऊर्जा है वो स्पोर्ट्स में खर्च करना ज़्यादा अच्छा है बजाय क्लासरूम में या फिर रीडिंग डेस्क पर। All the same they do envy their fellows who shine academically. तो वो ये सोचते हैं वो तो ठीक है, लेकिन ये नाम क्यों रखते हैं वो पढ़ने वाले बच्चों के? क्योंकि एक्चुअल में वो उन पढ़ने वाले बच्चों से ईर्ष्या भी करते हैं।
Academic honour has a glamour which is unique, क्योंकि पढ़ने का जो सम्मान मिलता है ना वो बिल्कुल अनूठा होता है। It is not to be denied that playing games is a useful activity because it creates team spirit and also makes the sportsman healthy and vigorous. तो इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि खेलना बहुत अच्छी एक्टिविटी है, क्योंकि इससे टीम स्पिरिट, टीम खेल भावना का विकास होता है और ये खिलाड़ियों को स्वस्थ भी बनाती है, बलिष्ठ भी बनाती है। That is why games and sports are given so much importance in the curriculum, curriculum of school and college. इसीलिए जो है स्कूल के पाठ्यक्रम में खेलकूद को भी साथ में रखा जाता है। But study shouldn't be neglected and should be given due importance along with other activities connected with education. लेकिन खेलकूद के साथ में पढ़ाई की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए और इसे भी जो है खेलकूद को पढ़ाई के साथ महत्व देना है, लेकिन पढ़ाई को छोड़कर नहीं। Let each type of activity have its own place in our daily routine. हमारी डेली एक्टिविटी में हर तरह की एक्टिविटी का योगदान है। Then only we have student both academically sound and physically fit. तभी जो हमारे बच्चे हैं वो कैसे होंगे, पढ़ाई में भी अच्छे होंगे और शारीरिक रूप से भी स्वस्थ होंगे। We want our education system to generate, generate this energy among our youth. तो यही हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे मतलब पढ़ने में भी अच्छे हों और शारीरिक रूप से भी स्वस्थ हों। अब क्वेश्चन नंबर 25 से 30 तक के इसी पर बेस्ड हैं। देखिए, students who are very fond of reading books are labelled as, पढ़ने वाले बच्चों को क्या कहा जाता है? किताबी कीड़ा यानी book worm. Student who shine in athletics और in games spend time and energy. जो बच्चे पढ़ने में, खेलने में अच्छे होते हैं वो अपना समय और ऊर्जा कहाँ लगाते हैं? वो खेलकूद के क्षेत्र में लगाते हैं। Academic honour has a glamour which is, पढ़ने का जो सम्मान होता है वो अपने आप में कैसा होता है? अनूठा यानी unique. Playing games makes the sportsman, games खेलने से जो खिलाड़ी होता है वो कैसा बनता है? हेल्दी एंड विगरस, मतलब स्वस्थ बनता है, बलिष्ठ बनता है। The similar word for syllabus is the passage. Syllabus जो पाठ्यक्रम होता है उसके लिए क्या वर्ड यूज़ किया गया है यहाँ पर? करिकुलम। और थर्टी है the motive of our education system. हमारे शिक्षा प्रणाली का उद्देश्य क्या है? हमें विद्यार्थियों को कैसे बनाने का उद्देश्य है कि वो पढ़ने में भी अच्छे हों और शारीरिक रूप से भी स्वस्थ हों। तो ये तीस क्वेश्चन जो पैसेज पर आधारित थे वो हमने करे। अगले जो चालीस क्वेश्चन हैं वो ऑब्जेक्टिव हैं, उनको हम नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं। Okay, thank you.